हेलो दोस्तों, ये पोशाक हम अपने चैनल पे डाल चुके हैं और आप लोगों की डिमांड पे इसका हम टोपी बनाएँगे। हालाँकि हम पोशाक के लास्ट में टोपी का हिंट्स दिए हुए थे, लेकिन आप लोगों की डिमांड पे हम टोपी का अलग से वीडियो बना रहे हैं। देखिए, अगर इसे आप दो नंबर के kanha ji को पहनाएँगी तो बालों के ऊपर से भी आ जाएगा, लेकिन अगर आप तीन नंबर के kanha ji को बाल के ऊपर से डालना चाहेंगे तो ये हल्का सा टाइट होगा। तो ये एक तरह से समझिए तो दो नंबर के kanha ji के लिए फिक्स है, यानी फिट बैठेगा। और अगर आप बाल बिना बाल डाले हुए डायरेक्ट आप इस तरह से पहनाएँगी तो ये तीन नंबर के kanha ji को भी आराम से आ जाएगा। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। देखिए, इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे इस तरह से ऊन ले लेंगे और यहाँ पे हम तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन। अब देखिए, ये तीन चेन हम लिए तो ये एक डबल क्रोशिया का काम कर रहा है। अब हम आगे यहाँ पे और डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और एक आठ। देखिए आठ बना लिए। अब हम इसे टाइट कर देंगे। इस, इसे हम इस तरह से टाइट करेंगे और यहाँ लाकर इसे जोड़ लेंगे। इस तरह से जोड़ दिए। अब तीन चेन ले लेंगे, दो, तीन। सबसे पहले हम यहाँ पे इसे, इस पे गांठ लगा लेंगे ताकि ये ढीला ना हो। अगर ये ढीला होगा, खुल जाएगा तो टोपी आपका गड़बड़ा जाएगा। तो देखिए, हम एक यहाँ से किसी भी में हम हुक को डालें और इस तरह से इसे निकालें और एक चेन यहाँ पे डाल दिए। तो ये समझिए गांठ लग गया आपका। अब आप इसे यहाँ पे निकाल सकते हैं, यानी कट कर सकते हैं इस ऊन को आप। तो हम हल्का सा इसे कट कर लेंगे। अब इसे हम पलट लेंगे इस तरीके से। देखिए अब आगे हमें क्या करना है, यहाँ पे हम तीन चेन ले लिए हैं, फिर से फंदे लेंगे। फंदे लेने के बाद इस जगह से एक डबल क्रोशिया इस तरह कर लेंगे। फिर से बगल से हम दो डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए यहाँ से दो डबल क्रोशिया, एक और एक, दो।
फिर एक चेन से एक डबल क्रोशिया, इसके बाद फिर एक चेन से दो डबल क्रोशिया, एक और ये रहा दो, फिर एक चेन से एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन से दो डबल क्रोशिया, एक और ये रहा एक, दो हो गया। फिर एक चेन से एक डबल क्रोशिया, एक चेन से दो डबल क्रोशिया, एक और एक दो। अब देखिए बीच में यहाँ पे एक और बचा हुआ है तो यहाँ से भी हम एक डबल क्रोशिया और निकाल लेते हैं। अब हमारे पास डबल क्रोशिया का संख्या कितना हो गया देखते हैं हम। सबसे पहले एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और ये जो चेन हम लिए हुए हैं ये तीन, इसे मिलाकर चौदह हो गया। तो चौदह डबल क्रोशिया यहाँ पे हमारे पास हो गया। अब इसे हम इस पे लाकर जोड़ देंगे इस तरीके से, जोड़ दिए। जोड़ने के बाद देखिए इसे हम एक लाइन और बुने हुए हैं इस कलर से। तो हालांकि हम एक लाइन यहाँ भी डाले हुए हैं तो ये हम बाद में बताएंगे, अभी पहले एक लाइन और हम बुन लेते हैं। देखिए एक लाइन जो हमें बुनना है वो एक चेन से एक डबल क्रोशिया बुनते हुए गोलाई हमें कंप्लीट करना है इसका। देखिए प्रत्येक चेन से एक डबल क्रोशिया। यहाँ पे अब हमें इस लाइन में बढ़ाना नहीं है फंदे को। देखिए इस तरह से इसे बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये कंप्लीट हो गया। अब इसे हम यहाँ पे ला के जोड़ देंगे, यहाँ जोड़ दिए। अब एक गांठ लगा लेंगे और धागे को अभी हमें काटना नहीं है। हमें अभी एक अगर हम जैसा कि उस पर बुना हुआ है वो उसी तरह हमें एक राउंड और बुनना बाकी है। तो अब हम सबसे पहले धागा चेंज करेंगे और इसका जो ये किनारी बनाए हुए हैं ये किनारी बनाएंगे। देखिए किनारे भी बहुत ही, आ, बहुत ही सरल तरीके से बनाया हुआ है। तो चलिए हम बनाते हैं। जो डिज़ाइन हम पोशाक में डाले हुए हैं उसी डिज़ाइन से किनारे भी बनाए हुए हैं। तो इसे हम बनाते हैं। सबसे पहले धागे को जोड़ेंगे। देखिए जोड़ने के लिए हम इस पे ले जाएंगे फंदे को और इसे टाइट करेंगे ताकि ये खुले भी नहीं और जब ज़रूरत हो आपको तब आप इसे यूज कर सकती हैं इस धागा को। देखिए इस तरह से हम बुन लिए। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, फंदे लेंगे एक, यानी कि हमारे पास तीन हो गया, तीन चेन हो गया, तीनों को एक साथ गिरा देंगे। अब यहाँ पे हमें देखिए, यहाँ पे आपको इस तरह से करने के बाद यहाँ हम चेन डाले हुए हैं, आप पांच चेन भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हम पांच चेन डाले हुए हैं। पांच चेन डालने के बाद फिर से इसे हम बंद कर लेंगे। एक ही लाइन में हम यहाँ पे कंप्लीट किए हुए हैं, दोबारा लाइन हम नहीं बनाए हुए हैं। अगर आप चाहें तो इसे दो लाइन में भी कंप्लीट कर सकती हैं। सबसे पहले आप एक चेन से दो डबल क्रोशिया तैयार करें, सॉरी डबल क्रोशिया में नहीं तैयार करना है, हम भी हमें सिंगल क्रोशिया तैयार करना है। इसके बाद दूसरी बार में हम पांच इस तरह बना के, तो हम यहाँ पे एक ही बार में इसे कंप्लीट करेंगे। देखिए किस तरह करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और फिर से इसे और इसे दोनों को हम लेंगे। नज़दीक से दिखाते हैं, ये दूर से दिख नहीं रहा होगा। देखिए देखिए इसे हम यहाँ पे दो, ये जो आप दो देख रही हैं इसे हम दो लिए हुए हैं। तो दो लेने के बाद यहाँ पे इसे इस तरीके से लाकर बंद कर देंगे। फिर एक फंदा ले लेंगे और इसी स्थान से हम एक बार और इस तरह निकालेंगे और तीनों को एक साथ बंद कर दिए। फिर पांच चेन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और यहाँ पे देखिए यहाँ और यहाँ इस तरह से निकाल कर इसे बंद कर देंगे। तो हम एक चेन से दो बार किए, तो इसी तरह से हम एक चेन से फिर से दो बार करेंगे। ये हो गया, ये हो गया। अब फिर से हम पांच चेन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और इसे लाकर इसी स्थान पे बंद कर देंगे, जैसे कि हम यहाँ पे बंद किए हुए हैं। देखिए इसी तरह से हम बनाते चले जाएंगे। ये यहाँ पे बंद कर दिए, फिर से फंदे लेंगे और जिस जगह पे हम एक चेन से बनाए उसी जगह पे फंदे को डालेंगे और दूसरा यहाँ से हम लेंगे, बनाएंगे। और फिर से एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन ले लेंगे और इसे हम यहाँ पे लाके इस तरीके से फिर से बंद कर देंगे। देखिए तो इस तरह से हम बनाते हुए इसे पूरी गोलाई में कंप्लीट करेंगे, जैसा कि हम इस टोपी में किए हुए हैं। देख रही हैं आप यहाँ पे एक जगह से हम दो बार लिए हुए हैं। देखिए यहाँ पे एक चेन से हम एक चेन से दो बार लिए हैं, दो बार लेकर इसे बनाए हुए हैं। तो इसी तरह बनाते हुए इसे पूरे गोलाई में हम कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए ये पूरा यहाँ पे इस तरह से बनकर तैयार हो गया। अब हम इसे बनाएंगे। ये जो हम दिए हुए हैं बाद में दिए हुए हैं, कितना हम यहाँ पे डबल क्रोशिया डाले हुए हैं ये देखिए यहाँ से अगर हम लेते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तेरह या चौदह आप डाल सकती हैं यहाँ पे, यानी कि जो डबल क्रोशिया आप यहाँ बुनी हुई हैं उसी चीज़ को उठा के एक लाइन में यहाँ पे बुनना है, तो आप ये बुन सकती हैं। तो हम यहाँ पे धागा को काटे नहीं थे, धागा यहाँ पे हमारा है, तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे हम किस ढंग से बनाएंगे, देखिए यहाँ से हम लेंगे फंदे इस तरीके से, यहाँ से ले लिए। अब यहाँ पे चेन हम लगाएं एक। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दें कि हम यहाँ पे डबल क्रोशिया नहीं किए हुए हैं, अगर आप चाहती हैं तो डबल क्रोशिया कर सकती हैं। तो हम यहाँ बिना डबल क्रोशिया का बनाए हुए हैं। तो ये एक दो चेन जो हम दिए तो एक का काम किया, फिर अगले पे हम यहाँ ले जाएंगे हुक को। देखिए आप ध्यान दें, हम इस जगह पे ले जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे ले जाएंगे, यहाँ से उठाएंगे हम और तीनों को एक साथ गिरा देंगे। फिर से लेंगे फंदे, फंदे लेने के बाद फिर से हम यहाँ से इस तरीके से लेंगे और तीनों को एक बार में गिरा देंगे, फिर लेंगे। तो इस तरह से हम इसे पूरी गुलाई में बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। हम इसे कहाँ से ले रहे हैं, देखिए बिल्कुल हम यहाँ से ले रहे हैं, इस जगह से ले रहे हैं और इसे एक बना लिए। फिर इसे हम इसी स्थान से लेंगे और एक बनाएंगे। तो इस तरह से करते हुए हम चलिए इसे गोलाई में कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आप इसे ढीला ढीला डालेंगी तो आप ये तीन नंबर के kanha ji को बाल के ऊपर से भी डाल सकती हैं। इस तरीके से अब हमारे पास बहुत ही कम बचा हुआ है, दो के लगभग। तो देखिए ये बन गया और यहाँ से फिर एक लेंगे हम और इसे बनाएंगे। अब देखिए गोलाई हमारा यहाँ पे पहुँच गया है गोलाई में। तो हम इसे यहाँ पे डालेंगे जहाँ से स्टार्ट किए हुए थे, जहाँ से हम इसे स्टार्ट किए हुए थे उस जगह पे डालेंगे और डालकर यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे एक दो और एक और फिर हम चेन ले लिए। अब उनको हम कट कर लेंगे, ऊन हम हटा देंगे और इसे ये जो है इसे देखिए किस तरह से हम एडजस्ट करेंगे। ये हो गया। फिर इसे एक बार हम इस तरफ से ले आएंगे, फिर एक बार इस तरफ से, एक बार इस तरफ से। अब इसे हम कट कर सकते हैं।
इसे भी हम इसी तरह से ले आएँगे अंदर की ओर। ये हो गया। तो आपका देखिए ये टोपी बनकर तैयार हो गया। इस तरह से टोपी बनकर तैयार हो गया आपका, जो आप अपने kanha ji को पहना सकती हैं। ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, देख रही हैं आप। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये टोपी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.